तो बात हो रही है satellite की। देखिए, जो हेवनली बॉडीज सन के चारों ओर रिवॉल्व करते हैं उन्हें हम कहते हैं प्लैनेट्स, और जो बॉडीज अर्थ के चारों, प्लैनेट के चारों ओर रिवॉल्व करते हैं उनको हम कहते हैं satellite. Satellite के बारे में सबसे पहले जो बात कही वो थे हमारे कौन, क्या सॉरी गैलीलियो साहब। हमने बताया भी था आपको कि बेचारे को बहुत, हाँ, उन्होंने जो बात कही तो उस समय के जो प्रीस्ट वगैरह होते थे, पादरी लोग, उन्होंने बहुत डांटा उनको और उनको नज़रबंद कर दिया मकान के अंदर कि भैया बाहर मत निकलना, बहुत ज़्यादा बोलते हो। तो उन्होंने पहला टेलीस्कोप बनाया, अपने घर के जो सामान थे कांच वाँच के तोड़ ताड़ करके लेंस वेंस बना करके, और उन्होंने दिखाया कि ये देखो दिखाई पड़ रहे हैं satellite. तो these are the satellites. तो सबसे पहले हम जानते हैं earth, moon is the only satellite of the earth. Other planets होते हैं, उनके अपने अपने Satellites हैं, उनके नंबर से हमको मतलब नहीं है। शायद जुपिटर के चौबीस satellite हैं शायद, I don't know the number, तो उनको आप देख लीजिए जुपिटर के, हाँ तो नंबर आपने थिंक हमें नहीं करना है, देख लीजिएगा। हाँ, सैटर्न के हैं और इसके अलग अलग के हैं अपने Satellites हैं, ठीक है। अब हम बात करने जा रहे हैं <clears throat> orbital speed of satellite. भाई अगर satellite किसी प्लैनेट के चारों ओर रिवॉल्व कर रहा है तो जिस स्पीड से रिवॉल्व कर रहा है that is orbital speed, ठीक है। तो अब बात करेंगे orbital speed of satellite. Orbital speed of satellite. देखिए, हम चूंकि बात कर रहे हैं satellite की, I am not talking about moon, लेकिन हम अपने जो जिस प्लेनेट के चारों ओर रिवॉल्व करेंगे वो अपनी धरती माता के चारों ओर करेंगे। तो काहे को दूसरे प्लेनेट को हम लें, तो हम फिलहाल अर्थ को लेकर के चल रहे हैं, ठीक है। हमने कहा सपोज ये अर्थ है, ये अर्थ है, और अर्थ है तो अर्थ का मास हमने माना एम ई है, और अर्थ की रेडियस है R E, R E is the radius of earth. और इसके चारों ओर एक सर्कुलर ऑर्बिट में एक satellite रिवॉल्व कर रहा है। मैंने मान लिया कि satellite is revolving around the earth, ये सर्कुलर ही है, आधी कम ज़्यादा हो तो अपना नाप लीजिएगा। ये सर्कुलर ऑर्बिट है, ऑर्बिट ही बना दो पूरी। इसमें एक satellite रिवॉल्व कर रहा है और जिसकी रेडियस है R, R is the radius of the orbit in which satellite is revolving.
हमने माना सपोज ये satellite है, इसका मास स्मॉल एम है और इसकी जो स्पीड है वो we not हमने मान ली। We not हम ऑर्बिटल स्पीड की वजह से बात कर रहे हैं, वी ओ, ठीक है। अब जरा समझिएगा, तो पहले तो इस <clears throat> diagram के बारे में लिखेंगे कि suppose M E is the mass of the earth, R is the radius of the earth and satellite is revolving. थोड़ा ख़राब लग रहा है, देखने वाले को लगेगा क्या बनाया है। ये एक satellite है जो आर रेडियस के ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहा है we not speed से, और इसका मास हमने एम मान लिया है। तो इसको सर्कुलर ऑर्बिट में मूव करने के लिए सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए। वो सेंट्रीपिटल फोर्स इसको कहाँ से प्रोवाइड किया जाएगा? ग्रेविटेशनल फील्ड फोर्स से। तो सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? M V naught square upon R, M V square upon R होता है, is equal to G M E M upon R square. तो साफ साफ दिख रहा है कि एम यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, एक आर यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, तो V naught square will be G M E upon R. नहीं तो वो तो बहुत जगह देखा देखा लग रहा होगा, अंडर रूट, हाँ हाँ हाँ, वहाँ नहीं, वहाँ नहीं, जहाँ भी सर्कुलर ऑर्बिट होगा वहाँ पर लगेगा, लेकिन वो कहाँ से प्रोवाइड किया जा रहा है वो आपका कुलाम्स लॉ था, हाँ क्यू वाला फॉर्मूला था, हाँ ठीक है। अच्छा, अब अगर मैं मान लूँ कि suppose R E is the radius of the earth and H is the height of satellite from the earth surface, अगर मैं मान लूँ भाई ये तो हमने मान लिया था जिस ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहा है उस ऑर्बिट की रेडियस ही स्मॉल are माना, लेकिन अगर मैं मान लूँ कि suppose it is revolving above the earth surface that is h, height is h, तो यहाँ आर को क्या लिखा जा सकता है? आर ई प्लस एच। मतलब ये फार्मूला आपको ऑर्बिटल स्पीड का मिल गया, काम खत्म। लेकिन चूंकि आपको अलग अलग फॉर्मेट में लेना है इसलिए हम बात कर रहे हैं। तो we not की जो वैल्यू आएगी, एक फार्मूला आएगा under root G M E upon R E plus H. तो this is also a formula of orbital speed. ठीक है, ये रब कर रहे हैं डायग्राम, डायग्राम रब कर रहे हैं क्योंकि इसका रिक्वायरमेंट अब नहीं है, जगह हमको चाहिए। अच्छा, हम जी एम ई को जी आर ई स्क्वायर लिख सकते हैं। एक और फॉर्मूला हो गया as G M E is equal to G R E square. So एक और we not का फॉर्मूला आएगा under root G R E square upon R E plus H.
हाँ, चूंकि आर ई स्क्वायर है तो आर ई हम कॉमन ले सकते हैं बाहर, तो एक फार्मूला और बना R E under root G upon R E plus H. तो ये ऑर्बिटल स्पीड का एक फार्मूला हमारे पास बना। यानी आपने यहाँ क्या देखा कि यहाँ पर एच, हाँ देखा तो बहुत कुछ है, बहुत कुछ देख रहे हैं इसमें, इसमें एच वेरिएबल है, एच एच पर डिपेंड करती है, जैसे जैसे हाइट बढ़ती जाएगी वैसे वैसे स्पीड भी हाँ घटती जाएगी। नहीं, वो मैंने जानबूझ के भी बोला है, इसे आप बढ़ती बोल दें, हाँ घटती जाएगी, ठीक है। तो एक तो ये रिजल्ट हो गया। अब यहाँ पर एक स्पेशल केस आता है कि suppose satellite is very close to earth surface. अगर मैं मान लूँ कि satellite बहुत क्लोज है अर्थ सरफेस में, एक स्पेशल केस आता है कि if satellite is very close to earth surface. अब रूल तो यह है कि जब अर्थ सरफेस के बहुत क्लोज है तो उसको अर्थ पे रख दें आकर के अपने मकान के ऊपर जहाँ से नाली बहती है, सरफेस पे आ जाए, लेकिन वो तो नहीं होगा। लेकिन h is very, that is small value, तो h can be neglected. तो वहाँ पर जो we not की वैल्यू निकलेगी वो अंडर रूट, मैं यहाँ से हटा दूंगा h को, तो यहाँ से जी आर ई निकलेगा। तो पहले तो ये फार्मूला पे गौर फरमाइएगा, it is the orbital speed of satellite which is very close to earth surface. खासतौर से जो हमारे आर्टिफिशियल satellite होते हैं जिन्हें हम भेजते हैं यहाँ से, वो very close to earth surface मान के चलते हैं, ठीक है। तो उनके लिए हम ऑर्बिटल स्पीड की जो वैल्यू निकालते हैं वो under root G R E निकालते हैं। अब अगर इसकी वैल्यू हम अप्रॉक्सीमेट निकालना चाहें, हाँ कांस्टेंट होती है, तो we not की जो वैल्यू यहाँ से निकलेगी, अंडर रूट जी की वैल्यू होती है नाइन पॉइंट एट और आर ई होता है six point three seven into ten power six. तो तकरीबन जो ये वैल्यू आएगी वो एट किलोमीटर पर सेकेंड आएगी, एट किलोमीटर पर सेकेंड। <coughs> यानी जो satellite very close to earth surface होते हैं उनकी जो ऑर्बिटल स्पीड होती है वो तकरीबन एट किलोमीटर पर सेकेंड होती है। तो कभी कभी इस वैल्यू को भी ध्यान रखिएगा, ये आ सकती है। अब आता है भाई वो satellite का PeriodOfRevolution क्या है, कितने टाइम में कैसे उसको निकालें। तो नेक्स्ट टॉपिक है period of revolution of satellite. अब बात करने जा रहे हैं क्या, PeriodOfRevolution.
Period of revolution of satellite. नाम से लग रहा है कि भाई एक कंप्लीट चक्कर का रेवोल्यूशन होता है, एक चक्कर कंप्लीट करने में जो टाइम लगे। अच्छा, तो period of revolution of satellite की बात करने जा रहे हैं, ठीक है। हम मान के चल रहे हैं वही वाला ऑर्बिट कि जो हमारा satellite है वो आर रेडियस के ऑर्बिट में मूव कर रहा है। तो period of revolution time is equal to क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी। तो जब हम बात करेंगे रेवोल्यूशन की पूरे टाइम की, तो डिस्टेंस क्या हो जाएगी, टू पाई are, और वेलोसिटी क्या हो जाएगी, we not. तो टू पाई are और we not की वैल्यू क्या है, under root G M E upon R. ये आर ऊपर जाएगा तो आएगा two pi under root R cube upon G M E. भाई देखिए दो चीज़ें हैं, ये इसको थोड़ा बढ़ा दीजिएगा, टू पाई are, ये अंडर रूट are ऊपर जाएगा और ये जी एम ई रूट के अंदर रहेगा। तो या तो ये आर इसके पास आ जाए, आर जो बाहर लिखा हुआ है तो वो बाहर भाई साहब निकल के आ नहीं सकते, तो या तो ये इसके अंदर चले जाए, तो आर अंदर जाएगा तो स्क्वायर बन के जाएगा। तो ये टाइम पीरियड का फार्मूला हमारे पास एक हो गया, ये टाइम पीरियड हो गया। अच्छा, इसके बाद as R is equal to हम जानते हैं आर ई प्लस एच, चूंकि मेरा जो satellite है वो अर्थ सरफेस से एच हाइट पे रिवॉल्व कर रहा है, तो तो हम यहाँ वैल्यू रखेंगे, टी की वैल्यू एक आएगी और फॉर्मूला आएगा two pi under root R E plus H to the whole cube upon G M E. एक ये फॉर्मूला हो गया। G M E is equal to G R E square होता है, तो G M E as G M E is equal to G R E square, तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला एक और आएगा two pi under root R E plus H का whole cube upon G R E square. तो ये बहुत सारे टाइम पीरियड के फार्मूले होते हैं। हाँ, पूरा रूट भी होगा, आर ई स्क्वायर से आर ई निकाल सकते हैं, लेकिन जी बेचारा अकेला थोड़ा बोर होगा, इसलिए हमने उसको निकाला नहीं। काय को जी के साथ हम जो है वो जाती करें। अच्छा, अब भाई इतनी बड़ी अर्थ में आप बैठे हो, बेचारी अर्थ तो अर्थ का मास देख रहे हो कितना है, ठीक है। अब देखिए बहुत सारे और फार्मूले हो सकते हैं। एक और फार्मूला आपका हो सकता है M E is equal to Mass of earth, volume of earth into density, mass को वॉल्यूम इंटू डेंसिटी लिख सकते हैं। तो वॉल्यूम बोले तो four upon three pi R E cube into density हमको रो लिख देते हैं। तो हम चाहें तो इसके टर्म में भी लिख सकते हैं इसको, तो टी का एक और फार्मूला बन सकता है। देखिए अब आप कहेंगे एग्जामिनेशन में हम <coughs> हम क्या करेंगे, एग्जाम में स्मॉल are करेंगे, आर ई प्लस एच करेंगे, आर ई स्क्वायर करेंगे, ये ये सब केसेस लिखेंगे आप, लेकिन ये डेंसिटी वाली बात नहीं लिखेंगे। डेंसिटी आपसे कहा जाएगा तब आप बात करेंगे। तो R E plus H to the whole cube upon, देखो जी ये आएगा four pi R E cube into rho, और अपान जो थ्री होगा वो हमने ऊपर लिख दिया, तो एक ये फॉर्मूला आपका बन गया। ये फोर जो है ना, देखिए दो चीज़ें हैं, इस टू पाई को अंदर ले जाओ बेचारे को, क्योंकि टू पाई फोर पाई का रिश्तेदार है, तो रूट के अंदर जाएगा तो क्या बन जाएगा, फोर पाई स्क्वायर बन जाएगा, into three into R E plus H to the whole cube upon four pi G rho R E cube. तो फोर से फोर, पाई से पाई कट गया, तो एक फार्मूला और आपका आ गया three pi R E plus H to the whole cube upon G rho R E cube. तो ये फॉर्मूला बन गया। नहीं सारे नहीं याद करने हैं आपको, मेन फार्मूला are का याद करना है, वो रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम अपना वहाँ से बदल लेंगे। हमको मास चाहिए, नहीं मिला तो हम डेंसिटी में कन्वर्ट कर देंगे, नहीं मिला तो हम क्या स्मॉल जी में कन्वर्ट कर लेंगे और वो सब चेंज हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब अगर ये satellite बहुत क्लोज टू अर्थ होता तो हम एच को हर जगह से नेग्लेक्ट कर देंगे, तो जितने फार्मूले हैं उससे हम एच गायब कर देंगे। If satellite is very close to earth, एक स्पेशल केस है कि if satellite is very close to earth, close to earth यानी हम कह सकते हैं कि एच की वैल्यू रेडियस की कंपेरिजन में बहुत छोटी है, क्योंकि क्लोज टू अर्थ का मतलब एच को जीरो नहीं मान सकते, लेकिन हम मान लेते हैं it is very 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 close to earth, यानी एच जो है आर ई की कंपेरिजन में बहुत छोटी वैल्यू है। तो एक फार्मूला आपका जो पहला वाला था <clears throat> वो हो जाएगा टी की वैल्यू, एक फार्मूला आ जाएगा two pi under root R E plus H का होल क्यूब था ना, तो एच हट गया तो R E cube upon G M E हो गया। तो एक तो आ गया R E cube upon G M E, या दूसरा फार्मूला हो गया two pi under root R E cube, और जी एम ई को हम जी आर ई स्क्वायर कर सकते हैं। डेंसिटी वाला नहीं लिख रहे हैं हम, डेंसिटी वाला नहीं लिख रहे हैं, वो एच को हटा दो अपने आप मिल जाएगा। तो ये आ जाएगा two pi under root R E upon G, ये टाइम पीरियड हो गया। अब हम अगर वैल्यू इसकी रखना चाहें तो देखिए वैल्यू रख के क्या आएगी वैल्यू, तो ये T is equal to two into three point one four into under root six point three seven into ten to power six upon nine point eight. इसकी जो अप्रोक्सीमेट वैल्यू आई है वो एट्टी फोर मिनट आई है। यानी जो हमारे जो very close to earth satellite होते हैं, जिसको कि हम आर्टिफिशियल satellite कह सकते हैं, जो हम भेजते हैं, वो कह क्या सकते हैं, कहेंगे ही, तो उनका जो टाइम पीरियड होता है वो एट्टी फोर मिनट होता है। देखिए ऐसा है ना कि ये चूँकि जब पाई की जो वैल्यू रख रहे हैं वो अप्रोक्सीमेट रख रहे हैं, तो ये अप्रोक्सीमेट सब कुछ है, लेकिन जब वहाँ हम भेजते हैं satellite को तो हम कैलकुलेशन करके भेजते हैं, बहुत अप्रोक्सीमेट नहीं, एग्जैक्ट कैलकुलेशन। और आपको कैलकुलेशन के बारे में बहुत अच्छी बात बता दें, आपके इंडियन साइंस मैथमेटिशियन श्रीमान वशिष्ठ नारायण सिंह का नाम सुना होगा आपने, आप उनका नाम नहीं जानते? अरे जाओ, वशिष्ठ नारायण सिंह बिहार के रहने वाले थे और वो बहुत बड़े मैथमेटिशियन रहे, ठीक है। लेकिन आप जानते हैं कि हम, हमारी जो गवर्नमेंट है, हम लोग इंडिया में कितना टैलेंट को कद्र करते हैं, जानते हैं आप? नहीं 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 वो नहीं, नहीं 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 सुनिए, तो वो मतलब आप जानते हैं कि हमारे यहाँ टैलेंट को कितना रेस्पेक्ट दी जाती है, आप जानते हैं, जानते हैं ना? हाँ, तो उतनी उनको रेस्पेक्ट दी गई। अमेरिका भाई साहब गए थे, अमेरिका में एक satellite लॉन्च होने वाली थी और अमेरिका के सुपर कंप्यूटर्स बंद हो गए। भाई साहब ने या दस पंद्रह जो भी सुपर कंप्यूटर थे उनका कैलकुलेशन खुद किया अकेले मैथमेटिकली अपने हाथ से, <clears throat> ठीक है, और डेसिमल तक की वैल्यू को उन्होंने निकाल के दे दिया और उनके उस कैलकुलेशन के आधार पे वो satellite को लॉन्च कर दिया उन्होंने। और लॉन्च होने के बाद जब सुपर कंप्यूटर चालू हुए तो उनका कैलकुलेशन डिटो वही था जो वशिष्ठ नारायण सिंह साहब ने दिया था। He was the mathematician, ठीक है। अमेरिका ने अपनी सिटीजनशिप उनको ऑफर की, उन्होंने कहा नहीं मैं तो इंडिया जाऊंगा। इंडिया में चूंकि टैलेंट की बहुत कदर होती है, आप जानते हैं, जानते हैं ना? हाँ अच्छी तरह जानते हैं। हाँ मैं मजाक कर रहा हूँ, मैं मजाक ही कर रहा हूँ। वो व्यक्ति लौट करके बिहार आता है और वो थोड़ा मेंटल हो जाता है, उस मेंटल उसको मेंटल असाइलम में भर्ती कर दिया जाता है, ठीक है। उस व्यक्ति की अच्छी ट्रीटमेंट नहीं होती।
वो मेंटल असाइलम के रूम के उस पर बहुत सारे कैलकुलेशन करता है दीवार में, वो मर जाता है और उसको एक स्ट्रेचर तक नहीं मिलता है। जब न्यूज़ चैनल वाले कुछ हैतवा मचाते हैं तब नीतीश कुमार जी जाते हैं और कहते हैं मुझे बड़ा दुख हुआ, बड़ा अच्छा आदमी था। ये हमारे यहाँ की पॉलिटिक्स है। तो भैया जिस मैं तो यही करता हूँ, ठीक है देशभक्ति अच्छी चीज़ है, मौका मिले निकल जाओ, क्योंकि टैलेंट की जहाँ पर कद्र होनी चाहिए, ठीक है। तो यही बात वशिष्ठ नारायण सिंह, बात जब मुझे एकदम से एक्चुअली में टाइम पीरियड जब आपने अप्रॉक्सीमेट की बात की तब मैं बात कर रहा हूँ। मैंने उनकी एम एस सी में मैथ्स की बुक पढ़ी है, बहुत अच्छे, क्योंकि मैं पी जी मैथ्स से भी हूँ, तो उनकी बुक बहुत अच्छी हमने पढ़ी है। तो he was mathematician, ठीक है। खैर जब उनकी मौत की खबर सुनी हमें तो I was very shocked कि बहुत, तो हम कह रहे हो उनका नाम नहीं जानते हो, मतलब अमेरिका अपने यहाँ सिटीजनशिप ऑफर। अच्छा आप एक तरफ देखिए, ज़रा फॉरेन में जाइए, अभी वो कौन सा साइंटिस्ट था जिसको कुछ मेंटल हो गड़बड़ हो गया था, बॉडी गड़बड़ हो गई थी, स्टीफन हॉकिंग का नाम सुने हो? उसकी पूरी बॉडी खराब हो गई थी, लेकिन वहाँ की गवर्नमेंट ने क्या किया, उस व्यक्ति के माइंड में चिप लगा करके उसके माइंड को रीड करके उसके थॉट्स को, उसकी उसकी टैलेंट को कदर की, उसके टैलेंट को देखिए कितनी कितना बड़ा दर्जा दिया। He becomes a great greatest scientist. कुछ नहीं कर सकते थे, आपने कुछ नहीं किया, यहाँ उसको मेंटल असाइलम में भर्ती कर दिया, उसका ट्रीटमेंट भी अच्छा नहीं हुआ। मरने के बाद उसको तो न्यूज़ चैनल वाले एक दो पहुँच गए, उन्होंने वशिष्ठ नारायण वशिष्ठ नारायण तब जा करके वहाँ पर शोक शोक व्यक्त किया जा रहा है, उसको स्ट्रेचर तक नहीं मिला, ठीक है। और आ, हमने स्टीफन हॉकिंग का देखा, उसको उसके उसके उसको कितनी कदर कदर की गई, एक कंप्यूटर कंप्यूटराइज चेयर दी गई, वो हमेशा उसमें बैठा रहता था, उसके माइंड में चिप लगाया, वो जो सोचता था वो कंप्यूटर पे आता था। देखा नहीं देखा आपने? तो ये ये टे, ये टैलेंट की कदर होती है। खैर चलिए, गुस्सा लगती है। तो ये आपका लगभग वैल्यू होती है, लेकिन लगभग इतनी होती है, लेकिन वो एग्जैक्ट वैल्यू नाप करके हम वहाँ भेजते हैं उसको। अब बात करते हैं geostationary satellite. Geostationary satellite, अब जरा देखिए एक टॉपिक और नो दिया है, हाइट ऑफ satellite. तो जो आपने आपने टाइम पीरियड का फॉर्मूला एच के टर्म में निकाला है ना, तो वहां से एच निकाल लेंगे हम। हम काहे को उसके लिए अलग से कैलकुलेशन करें, अलग से टॉपिक काहे करें भाई। T is equal to two pi under root R E plus H whole cube upon G M E बोला हमने। तो अगर मैं देखिए लिखिए height of satellite, height of satellite, तो हाइट को तो कई टर्म में निकाल सकते हैं ना। जब मुझे ऑर्बिटल स्पीड दी होगी वहां से निकालने को कह सकते हैं, टाइम पीरियड दिया होगा वहां से निकालने को कह सकते हैं। तो अगर टाइम पीरियड के टर्म में हम निकालें तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या होता है, two pi under root R E plus H to the whole cube upon G M E. तो क्या यहां मैथमेटिकल कैलकुलेशन करके एच की वैल्यू निकाली जा सकती है? निकालिए जरा, यहां से एच निकालिए, T is equal to two pi, चूंकि यहां आर ई लिखा हुआ है तो मैं आर ई को नीचे भी कर देता हूं थोड़ा अपने को सही करने के लिए, G R E square, squaring both the side कर दीजिएगा, तो यहाँ आएगा T square is equal to four pi square into R E plus H to the whole cube upon G R E square. चूंकि हमको एच निकालना है तो जिस टर्म में एच है उसको हटा दीजिएगा और सबको आप इधर ट्रांसफर कर दीजिए, उसको अकेला कर दीजिए एच वाले टर्म को। तो यहाँ जब इसको इधर लेके आएंगे तो ये आएगा R E plus H to the whole cube is equal to G R E square into T square upon four pi square. तो जब हम यहाँ से आर ई प्लस एच निकालेंगे तो क्यूब उधर जाके क्या हो जाएगा, हम्म ये क्यूब रूट हो जाएगा। तो आर ई को उधर शिफ्ट कर दीजिए, you get the time period formula, sorry H formula, H is equal to G R E square T square upon four pi square to power one by three minus R E. तो this way you get the cube root, sorry that height of the satellite. <clears throat> ठीक है। अच्छा, अब इस प्रकार के जो न्यूमेरिकल हैं इस टॉपिक पे न्यूमेरिकल एग्जाम में कम आते हैं आपके एकेडमिक में। क्यों? क्योंकि वहाँ निकालना पड़ता है क्यूब रूट <clears throat> और क्यूब रूट हम फिलहाल निकाल नहीं सकते, बिना किसी लॉग के नहीं निकाल सकते, या तो वैल्यू दी हुई हो भाई <clears throat> भाई या तो <clears throat> complete cube number दिया हो, एट हो, सिक्सटी फोर हो तो निकाल लेंगे, अदरवाइज इस प्रकार न्यूमेरिकल नहीं आते। अब लिखिए geostationary satellite, geostationary satellite.
अगला टॉपिक है Geostationary Satellite. जरा इस शब्द का मतलब बताएं। <clears throat> जियो मतलब खूब जियो अर्थ, हाँ, स्टेशनरी मतलब <clears throat> है यानी कि अर्थ के रेस्पेक्ट में जो स्टेशनरी हो, ऐसा satellite जो अर्थ के रेस्पेक्ट में स्टेशनरी हो उसको Geostationary Satellite कहते हैं। तो स्टेशनरी का मतलब क्या होता है, कैसे कोई अर्थ चूंकि घूम रही है तो अर्थ के रेस्पेक्ट में कोई भी satellite स्टेशनरी कैसे हो सकता है? यानी अर्थ के साथ साथ जितने टाइम पीरियड में अर्थ अपना कंप्लीट और रेवोल्यूशन कंप्लीट करे उतने टाइम पीरियड में वो satellite भी पूरा कर ले। तो यानी आप कहते हैं कह, कह सकते हैं कि जिस satellite का टाइम पीरियड अर्थ के टाइम पीरियड के बराबर होता है उसको हम Geostationary Satellite कहते हैं। ठीक है, तो लिखना चाहें तो लिख सकते हैं geostationary satellites are those satellites whose time period is equal to the time period of earth revolution, whose time period is equal to the time period of earth revolution, या ऐसे लिखो time period of the axial motion of earth, axial motion of earth. Earth revolution मतलब अर्थ तो सन के चारों ओर भी रोटेट करती है, एक्सियल मोशन ऑफ अर्थ। हाँ, these satellites are also known as geosynchronous satellite, geosynchronous satellite. और जिस ऑर्बिट में ये रिवॉल्व करते हैं उसमें लग रहा है गाड़ी जैसे खड़ी कर दो ना, खड़ी रहती गाड़ी, तो लगता है उस ऑर्बिट में खड़े हैं, तो उसको पार्किंग ऑर्बिट कहते हैं। तो लिखिए the orbit in which these satellites revolve are known as parking orbit, are known as parking orbit. अब आप कहेंगे भाई ये क्या पॉसिबल है, जरा समझिएगा ये पॉसिबिलिटी कब है, कैसे ये काम करते हैं। आपने जी एस एल वी सुना होगा, ये क्या पढ़ते हैं, थोड़ा सा भी बाहर के वातावरण से मालूम होना चाहिए। साइंस का लेने का मतलब होता है कि साइंस के बारे में थोड़ा और नॉलेज होना चाहिए। जो satellite लॉन्च किए जाते हैं हमारे जो आर्टिफिशियल, वो दो प्रकार के satellite होते हैं। एक आपने सुना होगा जी एस एल वी और एक होता है पी एस एल वी।
अजीब नाम लग रहे होंगे आपको, ठीक है। इसको बताने के पहले कुछ समझ लीजिएगा, ठीक है। आपके यहाँ पी एस एल वी वगैरह है नहीं, लेकिन मैं जो बता रहा हूँ इसलिए साथ साथ बता दूंगा, ज़रा समझिएगा। मैं पहले जी geostationary satellite launch vehicle, इसका फुल फॉर्म है geostationary satellite launch vehicle. मतलब लॉन्च व्हीकल मतलब जिस व्हीकल से वो satellite भेजे जाते हैं। व्हीकल का मतलब होता है कि जिसमें satellite को रख करके हम भेजते हैं वो व्हीकल है उसका। Satellite को कैसे भेजते हैं? हम रॉकेट में रखते हैं सबसे ऊपर, रॉकेट को यहाँ प्रोजेक्ट करते हैं, रॉकेट के अलग अलग चैम्बर्स बनाते हैं। तो ये नियम क्या होता है, हमारे पास एक रॉकेट होता है ऐसे, ठीक है, और इस रॉकेट में हम क्या करते हैं, ऊपर यहाँ satellite को रख देते हैं, यहाँ पर satellite को हम लगा देते हैं, ठीक है। और इसमें हम क्या करते हैं, ऐसे अलग अलग चैम्बर में फ्यूल भर लेते हैं, ठीक है, फ्यूल भर लेते हैं। अब क्या होता है, अब देखा होगा वह जिसको लॉन्च करते वक्त देखा तो होगा कभी न्यूज़ में, तो लॉन्च करते हैं तो पीछे बहुत तेज धुआं निकलता है, ए, आग निकलती है, ठीक है। कभी आप गुब्बारा फुलाइए और छोड़ दीजिए तो पीछे से हवा निकलेगी तो गुब्बारा आगे भागेगा, तो जितनी स्पीड से यहाँ से निकलेगा उतनी स्पीड से ये ऊपर जाता है, ठीक है। अच्छा, इसके लास्ट जहाँ पर चेम्बर होता है, पूरा एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं, यहाँ एक तरीके से एक स्प्रिंग टाइप की लगा देते हैं, बहुत दबी हुई स्प्रिंग होती है इसको। जब अपने ऑर्बिट में पहुंचता है ये, तब तक ये वाला जो पार्ट है ना, ये जैसे फ्यूल खत्म हुआ वैसे स्प्रिंग फ्री हो गई, तो स्प्रिंग एकदम से पीछे धक्का आती है और उस satellite को धक्का मारती है और satellite अपनी ऑर्बिट में चला जाता है, फिर वहाँ घूमता रहता है। अब वहाँ घूमने के लिए उसको एनर्जी नहीं चाहिए, क्योंकि वहाँ उसको रोकने के लिए कोई फोर्स तो है नहीं। समझ आ रही बात नहीं आ रही? तो ये जो जिस व्हीकल से इसको ले जा रहे हैं ये लॉन्च व्हीकल है, और satellite कौन सा ले जा रहे हैं, जियो स्टेशनरी, तो इसलिए कहते हैं इसको जियो स्टेशनरी लॉन्च व्हीकल। अब इसको काम कैसे करता है जरा समझिएगा, जरा सावधान। देखिए, ये आपकी अर्थ है, ये आपकी अर्थ है, मेरी भी है, ये अर्थ है, ये ईस्ट वेस्ट है, ये नॉर्थ साउथ है। अर्थ की रोटेशन की डायरेक्शन क्या है? है? हाँ, यानी वेस्ट टू ईस्ट मूव करती है, ठीक है। अब जरा समझिएगा, अगर हम इसके सेंटर पे खड़े हो जाएं, ठीक है, इसके सेंटर पे खड़े हो जाएं और हमारी खोपड़ी नॉर्थ की तरफ हो और पैर साउथ की तरफ हो, सेंटर पे खड़े हैं हम अर्थ के, और ईस्ट वेस्ट में ऐसे हाथ फैलाएं, हैं, ऐसे हाथ बाहर ना निकाल दें वरना चीन में घुस जाएगा हाथ, और ऐसे अर्थ को काट दें ऐसे बीच से, ऐसे पूरी, तो अर्थ को ऐसे हमने काट दिया, ठीक है, यानी बीच से हमने ऐसे काट दिया जैसे लेमन काटा जाता है, वाटरमेलन काटा जाता है, ऐसे खोल दिया हमने। तो आपको ये जो दिखाई पड़ता है इसको हम इक्वेटर कहते हैं ना, ये इक्वेटर होता है ना। तो आपने जब अर्थ को ऐसे काट के दिखाया तो ये जो प्लेन था इसको इक्वेटोरियल प्लेन कहते हैं। अब जरा जैसे आप बर्गर खाते हो ना, वैसे इसमें एक कागज बिछा बिछा दो, बिछा दिया, और इस दूसरी वाली अर्थ के पार्ट को इसके ऊपर रख दो, रख दिया। अब कागज जो बिछाया है ना उसको जरा बड़ा कागज बिछाओ और बड़ा कागज बिछाओ, बहुत बड़ा कागज बिछा दो। ये ये जो कागज है ना इक्वेटोरियल प्लेन पे रखा है, नहीं रखा है, तो अर्थ जब घूमेगी तो कागज भी घूमेगा ना। उस कागज के ऊपर, अब कागज तो गिर जाएगा, हार्ड कागज लेना। ये हमने कागज जो बिछाया है ना, ऐसे आप मान लीजिए ये ऐसे हमने बिछा दिया है कागज, ये इक्वेटोरियल प्लेन पे बिछा दिया, बर्गर में जैसे बीच में प्लेन रखते हैं, ठीक है। अब इस कागज पे हमने यहाँ पर जाकर के एक satellite रख दिया। अब अर्थ जैसे घूमेगी वो इक्वेटोरियल प्लेन भी घूमेगा। तो satellite जहां पर, अगर आप यहां पर बैठे हुए हैं और satellite को यहां आप देख रहे हैं तो satellite हमेशा आपके सामने दिखाई पड़ेगा, ठीक है। जरा डायग्राम को दूसरा बना देते हैं, थोड़ा सा हौच पौच दिखाई पड़ेगा, दूसरी तरीके से समझ लीजिएगा। आप कागज मैं नहीं बिछा रहा हूं, कागज को मैं आपको ऐसे दिखाऊंगा, ये वाला पार्ट कागज का ऐसे नहीं दिखा रहा हूं। देखो ये अर्थ है, ये अर्थ के अलग अलग ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ है, और ये इक्वेटोरियल प्लेन है, है। यहां पर satellite रखा हुआ है आपका, ठीक है। आप यहां पे कहीं हैं तो आपने इस satellite को देखा ऐसे, अब आप भी तो आप भी तो यहां हैं, तो यहां आप भी तो ऐसे घूमोगे ना, तो आप घूमोगे तो आपके साथ साथ ये satellite भी घूमेगा, तो आपको हमेशा वहीं दिखाई पड़ेगा, नहीं दिखाई पड़ेगा? हमेशा वहीं दिखाई पड़ेगा satellite. तो इसीलिए कहते हैं ये Geostationary Satellite है। यानी वो satellite कहाँ फिक्स किया जाता है? इक्वेटोरियल प्लेन पे। कहाँ फिट करते हैं? इक्वेटोरियल प्लेन पे करते हैं, ठीक है। अब जरा समझिएगा, यहां पर हम हैं और ये जो satellite, बहुत सारे satellite होते हैं इसमें, हमारे न्यूज चैनल ने इस वाले satellite से अपना पैक्ट किया है, ये वाला satellite इसको सिग्नल देता है। तो हमने क्या किया, अच्छा चूंकि हमारी कंट्री यहीं पर है तो हमारे यहाँ जितने भी सेट जो हमारे न्यूज़ चैनल वाले, जितने भी हमारे जो डिश एंटीना वाले हैं, हमारे एंटीना इधर झुके रहेंगे हमेशा, सबके एंटीना इधर झुके रहेंगे, ठीक है। अब ये इक्वेटोरियल प्लेन है और ये एंटीना झुका हुआ है, साथ साथ एक घूम रहा है, तो एंटीना घुमाने की ज़रूरत नहीं है, लगातार आपको सिग्नल मिलते रहेंगे। तो जितने भी कम्युनिकेशन हम करते हैं, जो भी जितना भी कंप्यूटर डेटा होता है, इंटरनेट होता है, ये सर्फिंग ये कहाँ से हम करते हैं? ये हमारे satellite से होती है। ये कौन satellite होते हैं? Geostationary satellite. समझ में आ गई बात? तो अगर आपसे कहा जाए कि ये बताइए कि किसी satellite को लखनऊ के ऊपर आपने लॉन्च किया, अब आप जान गए होंगे लखनऊ का नाम हम क्यों ले रहे हैं। लखनऊ के ऊपर हमने लॉन्च किया, नहीं मैं उसके नज़दीक रहता हूँ, I am not in Lucknow, I am between Lucknow and Kanpur, one district is there Unnao, तो I belong to that district, बहुत खतरनाक Unnao, U double N A, छोटा सा डिस्ट्रिक्ट है, मैं छोटा सा टीचर हूँ, वहीं से मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। उसका एक सिविल लाइन इलाका है, बिल्कुल वहीं पे मैं रहता हूँ। तो बताते उसे मैं बताता नहीं किसी को, मैं इंडिया से बोलता हूँ। देखो ध्यान से, तो मैंने कहा किसी satellite को मैंने लखनऊ के ऊपर लॉन्च किया, तो क्या हमेशा लखनऊ के ऊपर से दिखेगा? जी नहीं। जो कंट्री, जो प्लेस इक्वेटोरियल प्लेन पे होंगे, क्योंकि हम हमेशा इक्वेटोरियल प्लेन पे रखेंगे उसको, तो वहां से वो हमेशा दिखाई पड़ेगा, ठीक है। तो अब आप ज्योग्राफी में ढूंढिए जाकर के कौन कौन से कंट्री इक्वेटोरियल प्लेन पे है। अब मान लिया हमारा श्रीलंका यहाँ पर है, मान लेते हैं, तो श्रीलंका के जितने भी यहाँ पे है, अब वो आप जानिए, मान लिया ना, मैथमेटिक्स वाले तो मान लेते हैं, क्या दिक्कत है, श्रीलंका वाले को और हम पे केस कर देंगे, काहे को मान लिया। तो यहाँ पर जितने satellite होंगे, जितने भी आपके जो एंटीना होंगे, वो सब इधर की ओर झुके रहेंगे। मतलब आपका ये इक्वेटोरियल प्लेन है, आप ऊपर है तो ऐसे नीचे झुकाए रखिए हमेशा अपना वो, तो प्लेन भी घूमेगा और आपका अर्थ भी घूमेगा साथ साथ में, तो आपका एंटीना लगातार उसका जो आपका चैनल है वो चलता रहेगा और आपको वहाँ से ये सिग्नल मिलते रहेंगे, ठीक है। पहले क्या होता था, ये ये जब satellite नहीं हुआ करते थे, दूसरे होते थे पी एस एल वी, उसके बारे में अभी हम बात कर रहे हैं। तो जी एस एल वी समझ में आ गया क्या होता है, जियो satellite. अच्छा, इसकी हाइट क्या होती है, लिखिए height of geostationary satellite, height of geostationary satellite. इसकी थ्योरी थोड़ा बुक से और देख लीजिएगा, हमने जितना समझाना था उतना समझा दिया।
तो अगर आपसे कहा जाए कि कंडीशन क्या है Geostationary Satellite की, तो आप कहेंगे ये जो पार्किंग ऑर्बिट इसकी होती है वो कहाँ पर होती है, इक्वेटोरियल प्लेन पे होनी चाहिए। इक्वेटोरियल प्लेन पे ये होते हैं पहली बात। और इनका जो टाइम पीरियड होता है अर्थ के टाइम पीरियड के बराबर होता है। और ये जैसे अर्थ वेस्ट टू ईस्ट चलते हैं, ये भी वेस्ट टू ईस्ट चलते हैं, ठीक है। अब देखिए अलग अलग कंट्री जैसे मान लीजिए फेंक अपने जो satellite लॉन्च करते हैं तो उनकी कुछ इंटरनेशनल ट्रीटी होगी, इंटरनेशनल कोई उनकी ट्रीटी होगी कि आपका satellite इतनी हाइट पे रहेगा, हमारा इतनी हाइट पे रहेगा, ऐसा कुछ होगा, ठीक है। तो जिस हाइट पे वो फेंकते हो वो जो भी ट्रीटी हो उसके बारे में हमसे नहीं मालूम है। अब लिखिए height of geostationary satellite. देखिए अभी आपने हाइट का फार्मूला अभी आपने लिखा है h is equal to क्या लिखा है, T square G R T square G R E क्या था, G R E square upon four pi square क्या था ये भी, to power one by three minus R E, यही था ना। इसको जब हमने वैल्यू रख करके निकाला तो पूरी वैल्यू रखी, टी कितना रखा हमने चौरासी मिनट, एटी फोर मिनट बताया ना। तो हमने जब वैल्यू रख करके निकाला एटी फोर मिनट बताया था ना अभी हमने कितना, अरे sorry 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 T हाँ ट्वेंटी फोर are. तो ये ट्वेंटी फोर are, यहाँ पर टी क्या है, टी जो है ट्वेंटी फोर are है, और जी की वैल्यू आप जानते हैं नाइन पॉइंट एट है मीटर पर सेकेंड, और आर ई की वैल्यू हम जानते हैं six point three seven into ten power six metre है। तो हम जब एच निकालेंगे तो लगभग जो निकलेगा, हम डायरेक्ट लिखे दे रहे हैं, लगभग ये निकलेगा thirty five thousand eight hundred thirty kilometre, thirty five thousand eight hundred thirty kilometre. तो जो हमारे आर्टिफिशियल satellite हैं वो लगभग इस इतनी दूरी पे रहते हैं हमारे अर्थ सरफेस से, thirty five thousand eight hundred thirty kilometre. अब कल्पना करिएगा कि हम जो आपसे बात कर रहे हैं ये सिग्नल कहाँ से जा रहे हैं आपके पास हैं? नहीं, satellite से भी नहीं आता ये, एक्चुअली में हमने जानबूझ के बोला है, ये हमारे एंटीना के माध्यम से जाते हैं, जो एंटीना हमारे लगे होते हैं, ठीक है। हमारे दो प्रकार के जो हमारे मोबाइल फ़ोन्स हैं, जो हम बातचीत करते हैं, ठीक है, हो सकता है जिस कंपनी का हमने सर्वर लिया जो लिया हो वो satellite से उसका पैक्ट होते satellite से जाएगा, ये हो सकता है। अदरवाइज जो हम मोबाइल से बातचीत करते हैं वो टावर टू टावर चलती है, ग्राउंड के पैरेलल चलती है, ठीक है। तो जो हमारे satellite फ़ोन्स होते हैं वो दूसरे फ़ोन्स होते हैं, ठीक है। फिलहाल मान लीजिए satellites जो हमारे कार्यक्रम आते हैं, जो है अलग अलग न्यूज़ चैनल हैं, पिक्चरें वगैरह हैं, वो satellite से आते होंगे तो इतने kilometre, thirty five thousand kilometre रे गई आई और हम आपसे बात कर रहे हैं। तो आप कल्पना करिएगा कि कितनी स्पीड से हमारी वेव चलती हैं, ठीक है। अब वो दिन दूर नहीं है कि हम जब आप क्वेश्चन नहीं करेंगे तो हम अंदर से घुस करके आपको दो तीन थप्पड़ मार करके लौट आएंगे। वो दिन दूर नहीं हो सकता है कि पता चला कि हमने क्वेश्चन नहीं लगाया, देखा प्रिंटर के जरिए वाजपेयी जी ऐसे निकले, कान पकड़ा क्यों नहीं किया और सर से बाहर आ गए, ठीक है। अब वो हो सकता है वो आ जाए। अच्छा, ये नोट कर लिया आपने।